नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है टेकी बैंकर मनिराज चैनल में मैं हूं मनिराज पटेल तो आज का हमारा टॉपिक है कैनिरा रिकरिंग डिपोजिट धन वर्षा अब इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था रिकरिंग डिपोजिट या डि के बारे में तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो मैं यहाँ पर आई बटन में उसका लिंक दे दूँगा आप वो वीडियो ज़रूर देखें क्योंकि उसमें जो नॉर्मल डि जो होती है बै के लिए उस वीडियो को अच्छे तरह के से देखें अगर आप को आई डि बनवाना चाहते हैं कैनरा बैंक में तो वीडियो आप ज़रूर देखें और उसी से जुड़ा हुआ एक यह वीडियो है कैनरा धन वर्शा यह भी दोस्तों एक प्रकार का आईडी है रिकरिंग ड चलूँगा कि रिकरिंग डिपोजिट और धन वर्शा जो इनका यह एक अलग प्रकार का आईडी है इसमें क्या अंतर है तो यह मैं आपको बताता चलूँगा लेकिन ज्यादा फोकस अपना में धन वर्शा पर ही रहेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को तो तो सबसे पहले अगर हम बात करें रिकरिंग डिपोजिट की धन वर्शा की तो दोस्तों नाम है देखिए धन वर्शा नाम से आप थोड़ा समझे धन वर्शा क्यों लिखा गया है क्योंकि यहां पर जो नॉर्मल आइडी होती है उससे थोड़ा सा आपको ज़्यादा तो एक तो application form लगेगा जो कि आपको bank से मिल जाएगा दूसरा आपका pen card का photocopy और original वो देखेंगे और अगर आपका pen card नहीं है तो form 60 और form 61 यह single page के होते हैं यह आपको branch में जाएंगे तो वो आपसे भरवा लेंगे ठीक है और दो passport size photo लगेंगी यह तो हो गया individual के लिए joint account के लिए लेकिन अगर चुकि यह बहुत सार लोग खुलवा सकते हैं company खुलवा सकती हैं trust खुलवा सकती हैं तो अगर आप individual या फिर joint account के अलावा कोई हैं कोई company हैं कोई दुकान है आप प्रप्राइटर है आप पार्टनर है तो उसके लिए जो उस दुकान के document है जैसे माल बात नहीं है अगर आपको सेविंग अकाउंट कुछ भी आपका केंडरा बैंक में हैं तो यह document भी आपसे नहीं मागेंगे ठीक है बस हाँ pencard का photocopy और pencard जरूर लेके जाए क्यों कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें लगता है कि pencard डला हुआ है हमारे account में लेकिन जब वहां प तो देखते हैं कि इसमें eligibility मतलब कौन कौन इसको खुलवा सकता है eligibility किसी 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 होती है तो individual joint account holder ठीक है minor भी खुलवा सकते हैं लेकिन उसमें guardian के तौर पर उनके माता पिता को जोड़ना पड़ेगा किसी को भी जोड़ना पड़ेगा या तो माता या पिता को proprietorship account, partnership account, company, association, trust and institution ये सब भी कैनरा धन वर्षा खुलवा सकते हैं HEF हिंदू, undivided family ये जो account होता है ये लोग धन वर्षा नहीं खुलवा सकते हैं यहां थोड़ा सा अंतर आता है R.D. और धन वर्षा में R.D. में वो लोग खुलवा सकते हैं HEF वाले खुलवा सकते हैं, धन वर्षा में नहीं खुलवा सकते हैं तो पहला अंतर तो आपको समझ में आ गया बाकी eligibility तो सेम ही है उसके बाद बात करें deposit की deposit की बात करें कि भाया कितना deposit करना पड़ेगा कितने से हम R.D. खुलवाएं R.D. में भाई हमारे पास इतना पैसे हैं नहीं हर मेहना कुछ नहीं कुछ डालते रहेंगे हमारी salary में से हम कुछ नहीं कुछ डालते रहेंगे उसको R.D. बोलते बस यहीं अंतर होता है बाकी rate of interest वगरा सब सेम होता है F.D. और R.D. में में तो वहाँ पर 50 रुपए सोचिए 50 रुपए से आप R.D. स्टार्ट कर सकते है और मैं maximum की तो कोई limit ही नहीं है वहाँ पर लेकिन यहाँ पर limit लगाई गई है बताओंगा मैं क्यों इसके पेछी यह कारण है अब देखें period कितने समय के लिए खुलवा सकते है तो इसका है कि minimum एक साल के लिए आपको खुलवाना पड़ेगा आप जाओगे ब्रांच बोलोगे साहब मुझे धनवर्षा R.D. खुलवानी है 6 महने के लिए बना कर देंगे अटरे सेमें के नहीं सरु कम सकम एक साल के लिए खुलवाना ही पड़ेगा मदा बारा महने के लिए खुलवाईए ठैक है और maximum आप 10 साल के लिए खुलवा सकते हैं 120 महने महने के लिए नॉर्मल अड़िक खुलवाएगी तो वहाँ पे एक साल你們 Сам hemen जो आपका महेने का इंस्टॉल्मेंट या प्रेमियम जाएगा वो तो जाएगा ही जैसे नॉर्मल आईडी में जाता है लेकिन अगर आपके पास कोई एक्स्ट्रा एमाउंट आ गया है महीने के बीच में तो भी आप इस एकाउंट में डाल सकते हैं समझ में आ रहा है आपको मतलब मालिज अगर आपने एक हजार के आईडी खुलवाई अब आपके पास 500 रुपे और उस महीने के बीच में आ गया है तो आप जाईए और इस एकाउंट में इस पर्टिकलर एकाउंट में आप डाल के आ जाईए वो भी तब दिल हो जाया काम लेकिन नॉर्मल आईडी में आप ऐसा नहीं कर सकते हैं लेकिन धन वर्षा धन की वर्षा मतलब जो चल रहा था उसके अलावा भी आप डाल सकते हैं इसलिए यहां पे इसको धन वर्षा बोला क्योंकि आप जितना डालेंगे उतना आपको इंटरेस्स मिलेगा धन की वर्षा होगी उस हिसाब किसे समझेए फिर और क्या इस दोस्तों है इसमें कि भाई बीच में तो डाल सकते हैं ठीक है और आप बीच में कितनी बार भी डाल सकते हैं ऐसा नहीं कि एक बार दो बार त्रीन बार कितनी बार भी आप इसमें डालिए पैसे डालिए कितनी बार भी डालिए कोई दिक्त नहीं है ठीक है और इसमें क्या है तो आपको एक बात का ध्यान देना पड़ेगा दोस्तों जैसे मान लिजे अगर आपने 1,000 के आईड़ी खु़वाई अब 1,000 के आईड़ी के बाद आपने बीच में महाईने की बीच में 1,000 और डाल दीया है तो अगर टाल दिया है तो उत्रा ही अमाउंट आपको अगले महिने उसे तारिक ओ ढालना पड़े गा अगर आपने वीछ में ऊत्नी हें माउंट डाला है तो उसको ये म्षोचिए कि कंप्यूटर उसको अगले महिने का कंसिड ree cut करेगा नहीं है तो इसमें है deposit deposit can be made at any number of time in a given month in multiple of regular installment मतलब कितनी बार भी आप deposit कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है इसमें और इसमें आप standing instruction भी लगवा सकते हैं मतलब आप बरांच आईए बोले कि साब इतना जो है आप मेरे account में मेरे खाते से मेरे saving से डालते रही है तो standing instruction भी लग जाता है समझ में आ रहा है तो में जो difference था धन भर्षा और आईडी में यहीं पे आता है और एक दोहर difference है वीडियो आखिर तक देखेगा वह difference भी आपके सामने आने में मिलेगा फिर आपको लगए हम normal ID क्यों ने खुलवाएं हम धन वर्षा क्यों खुलवाएं तो दोस्तों धन वर्षा में आपको option है ना flexibility है आप बीच में भी पैसे डाल सकते हैं इसमें extra जो आपके पास आय हुए है नॉर्मल ID में आप नहीं डाल सकते हैं यह अंतर आ रहा है आप इस चीज़ को समझे आप ठीक है उसके बाद बात करें interest application इंटरस्ट भी आप याज कितना मिलेगा तो interest application में आप इसमें देखिए इसमें क्या है कि आप जो normal installment डाल रहे है हर महीना उसमें तो जैसे ID में आपको interest मिलता है यह बहुत लोग को पता नहीं होता है कि आपने जो 20 में पैसे डाले है वो डेली बेसिस पर calculation होगा उसका और जो सुरुवात में आपने हर जो हप हर महीना डाल रहे है उसका तो भाई normal ID की तरह calculation होगा ठीक है तो यह interest application आपको समझना चाहिए उसके बाद बात करें special rate for senior citizen भ जोड़ा सा अंतर है वहाँ पे क्या है कि आप अगर 50 रुपय का भी कोई ID खुलवाते हैं ठीक है और 6 महीना वहाँ तो कम सकम 6 महीना है ही 6 महीने कम सकम आपर खोलना पड़ेगा ID के लिए तो वहाँ पे कोई इस लिमिट नहीं है कि मतलब 0.5% तो मिलेगा लेकिन आप एक साल भी खुलवाएं 6 महीने खुलवाएं कोई दिक्कत ने लेकिन यहाँ पे क्या है कि 0.5% जादा तो मिलेगा लेकिन उनी को जादा मिलेगा जो for deposit with 10 or of 180 days and above मतलब वैसे हो तो यहाँ पे एक साल का है कि एक साल एक साल जो है एक साल कम से कम आपको खोलना पड़ेगा लेकिन एक साल में भी 6 महीने के उपर जब हो जाएगा उस senior citizen को तो ही 0.5% यहाँ मिलेगा तो यहाँ थोड़ा से उन्होंने अपना हाथ बांदा है बैंक ने कि भाईया senior citizen हो अच्छी बात है लेकिन कम सकम 6 महीना अपना आइडी चलाओ तो ही हम आपको 0.5% ज्यादा देंगे यहाँ पर वो थोड़ा हो गया है फिर टीडियस की बात करें तो टीडियस जैसे आइडी में होता है टीडियस कटता है वैसे यहाँ भी टीडियस कटेगा यहीं टीडियस से बचना है तो क्या करना चाहिए दोस्तों बताईये कमें जरूर बताईया टीडियस से बचने के लिए क्लेकर करना चाहिए मैं नहीं बताओंगा यह मैंने आएडी वाले वीडियों बता बता दिया है अगर आपको जानना है कि इसे कैसे बचें क्या फरम भरें तो चरूर देख इंग किस तरीके से हैं अगर हम चाहत सब मेरा नमिनेशन फैसलिटी होती है, यहाँ ही है, यहाँ आप मायनर को भी नोमनी बना सकते हैं, लेकिन गारजन की तोर पे किसी और को उसके साथ रखना पड़ेगा, तो यहाँ पर वह ली बात है, ठक है, लोन फैसलिटी, दोस्तों यह बहुत इपॉर्टेंट पॉइंट है जैसे वहाँ important था वैसे यहाँ पर important है मतलब अगर आपने कोई धनवर्षा rd खुलवाई है तो आप उसके पर लोन ले सकते हैं सोच इतना अजीब है कि आपने आइडी खुलवाई है तो आपको आइडी तोड़निक जुरूरत नहीं है आप उस पर लोन लेजिए बैंक ही आपको लोन देगा आदे घंटे में लोन मिल जाएगा कोई ज्यादा लिखा पड़ी नहीं होती उसमें आधार पैन दो फोटो लगेगा साइन होंगे आपके एक दो कागजात में ठीक है और नबे परसेंट आपका जो भी आइडी अबिताक अमाउन आपने एकठा कर रहा है उसका नबे परसेंट आपको लोन मिल जाएगा बहुत ही आसान लोन होता है और इसका जो ब्याजदर होता है रेट अफ इंटरेस्ट हो $2 परसेंट आपकी जेव से गया आपको आईडी भी नहीं तुडवानी पड़ी आपको धनवर्शा नहीं तुडवाना पड़ा और के वhen आपकी जेव से 2% ब्याज गया आपकी जेव से सूचिये थिक है तो 2% ब्याज पे लोन मिलना एक बहुत बड़ी बात है तो इस फ क्योंकि भाई आप बीच में पैसे उनके पास एक्स्ट्रा आ रहे हैं तो नो पेनाल्टी फॉर प्रिमेच्यूर विड्रॉल मतलब अगर भाई आपने चार साल के लिए खुलवाया अगर आपने धनवर्शा खुलवाया लेकिन आप एक साल में ही तोड़ देते हैं तो भी को ना तो प्रिंस्पल से कुछ अमाउंट कटेगा ना ही इंट्रेस से कुछ अमाउंट कटेगा जितना आप जितने दिन तक आपने बैंक पैसा रखा है ठीक है उतने दिन का ब्याज आपको देते हुए बैंक आपको पूरा पैसा वापस कर देगी जबकि RD में ऐसा नहीं है RD में 1% की पैसा लगा है उस पे नहीं है वो पैसा दर पे जो ब्याज आपका बना हुआ था उस पे 1% कम करके बैंक आपको पूरा पैसा वापस कर देता है RD में धनवर्शा में ऐसा कुछ भी नहीं है और यहां पर यह भी है कि अगर आप इंस्टॉल्मेंट देने में महीने आपको लेट हो जाता है तो यहां पर उसके लिए भी कोई पेणाल्टी नहीं है नहीं है गर आपने 4 महीने तक कोई इंस्टॉल्मेंट नहीं दी तो वहाँ पे तो भाईया compound interest जो मिल रहा था हो compound interest बदलके simple interest में convert हो जाता है और आखरी में आपको जो ही पैसे मिलेंगे वो simple interest के साब से मिलेंगे RD में लेकिन यहाँ पे असा नहीं है यहाँ पे कोई आप डेले करिए कोई आपके उपर extra penalty नहीं लगाई जाएगी तो मुझे लगता है थोड़ा सा धनवर्शा आपको समझ में आया होगा RD आपको समझ में आया होगी दोनों में difference आपको समझ में आया होगा बहुत ही आसान है और आज कल तो brand जाने के बज़रूत नहीं है अब तो Canera Bank के net banking है mobile banking है वो सब इस्तेमाल करिए मैंने कितने सारे उसमें वीडियो बना रखे है application के net banking के वो सब देखिए और मैं अभी कुछ दिन बाद इसके बाद ID और धनवर्शा आपको बना के दिखाऊँगा Canera AI One application से दो बनेट का काम है फटा फट बन जाता है ब्राण जाने के जुरूत नहीं है इवन जब उसको तोड़ने की बारी आएगी तो आप घर बैटे तोड़ भी सकते हैं ठीक है क्योंकि आपने घर बैटे बनाया तो घर बैटे आप तोड़ भी सकते हैं तो आप कमेंट वोक्स में मुझे बताइये मैं आपका रिप्लाइ करूँगा और बैंकिंग से जुड़ी हुई मैं ऐसी ही और वीडियो लाता रहता हूं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आये हैं तो सब्सक्राइब कर ले, ठीक है, चलिए, चलिए, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए, जै हिन, जै भारत,